Morning friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज है चौदह अगस्त और चौदह अगस्त के सभी बेस्ट करंट अफेयर्स क्वेश्चन आज हम कंप्लीट करेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से Studywithneelam चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। जब बेल ग्रे हो जाए तो समझ जाइएगा आपको हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होंगे। इस लेक्चर की और इससे पहले के सभी लेक्चर्स के अगर आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो Studywithneelam app को टेलीग्राम चैनल पर, Studywithneelam चैनल को टेलीग्राम पे सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐप को डाउनलोड करना बिल्कुल ना भूलें। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेक्शन। हाल ही में किस राज्य के हरमल मिर्च को जीआई टैग मिला है? तो ये जो हरमल मिर्च है ये है गुजरात राज्य की और इसे हाल ही में मिल गया जीआई टैग। ओके, देखिए इससे पहले मैं आपको एक और चीज बता देना चाहती हूँ। अगर आपको 2019-20 के सभी इम्पॉर्टेंट जीआई टैग नहीं हैं अभी तक आपके पास तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इन्हें सर्च कर सकते हैं। यह आप मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये सभी आपको एक जगह पर मिल जाएंगे। अच्छे हैं, सभी का कलेक्शन अच्छे से किया गया है विथ पिक्स, ताकि आपको याद करने में आसानी रहेगी। और एमसीक्यूज भी हैं जिससे आप एक बार पढ़िएगा उन्हें, देन फिर आप उनके एमसीक्यूज लगाइएगा तो आपको जीआई टैग सारे अच्छे हो जाएंगे 2019-20 के। ओके, तो ये हरमल मिर्च कहाँ की है? गोवा राज्य की। इसे हाल ही में जीआई टैग मिला। इसके साथ ही जो यहाँ का मोरिया बनाना है, कौन सा बनाना है? मोरिया बनाना। और ये हरमल मिर्च है, ठीक है। और ये है यहाँ का खेजा, ये खेजा स्वीट्स है जिसे आपने देखा होगा मध्य प्रदेश में, अगर आप भोपाल से होंगे या इंदौर से, तो यहाँ पर जो वो बेसन होता है, बेसन के जो छोटे-छोटे कुरकुरे बनाए जाते हैं और फिर उसे गुड़ के घोल में डाला जाता है, वही खेजा स्वीट्स है ये। ओके, तो इस खेजा स्वीट्स को जीआई टैग किस राज्य के लिए हासिल कर लिया गया? गोवा के लिए हासिल कर लिया गया है। तो आपको तीन चीजें याद रखनी है, मोरिया बनाना और हरमल मिर्च और खेजा स्वीट्स। ओके, जनवरी 2020 में मैंने बताया था आपको जीआई टैग एक और मिला था गोवा को। कौन सा? यहाँ की जो मिर्च है, कौन सी मिर्च? खोला मिर्च, ठीक है, खोला मिर्च, इसे भी क्या मिल चुका है? जीआई टैग मिल चुका है। तो ये भी आप चारों चीज याद रखेंगे क्योंकि सभी करंट के इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक और चीज यहाँ से याद रखिए गोवा से, देश का पहला जीआई टैग स्टोर, ठीक है, जीआई टैग स्टोर भी कहाँ खुला है? तो ये भी गोवा में खुला है। क्या होता है जीआई टैग स्टोर? जितने भी जीआई टैग प्राप्त वस्तुएं हैं, शॉल है, कपड़ा है, कोई उत्पाद है, कोई खाद्य वस्तु है, वो सभी आपको एक जगह प्राप्त होंगी गोवा में, जो गोवा का जीआई टैग स्टोर है वहां। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। अब देख लेते हैं हम मैप में गोवा को। गोवा की लोकेशन ये यहाँ पर है, ठीक है। इसका पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं? तो पड़ोसी राज्य में आ जाएगा आपका महाराष्ट्र, कर्नाटक, ठीक है, और इधर से केरल है। यहाँ पर महाराष्ट्र है, यहाँ पश्चिम पूर्व में आपका कर्नाटक है और दक्षिण में केरल है। ये महाराष्ट्र, गोवा की राजधानी क्या है? तो इसकी राजधानी है क्या? पणजी। इसकी राजधानी किस नदी के किनारे है? मांडवी नदी के किनारे। ये क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए याद रखिएगा। गोवा की राजधानी मांडवी किस नदी के किनारे? तो सॉरी, पणजी किस नदी के किनारे? मांडवी नदी के किनारे। मुख्यमंत्री कौन है? प्रमोद सावंत। और कल ही ये न्यूज में थे क्योंकि इन्होंने कहा है राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल जो है नवंबर 2020 में संपन्न होगा, कहाँ? गोवा में। ओके, राज्यपाल कौन है यहाँ के? सत्यपाल मलिक। सत्यपाल मलिक से आप एक और फैक्ट याद रखेंगे, जब जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बना था 5 अगस्त 2019 को, तब सत्यपाल मलिक ही वहां के क्या बने थे? गवर्नर बने थे। ओके, तो ये आप याद रखें, मतलब लास्ट राज्यपाल कौन थे? तो सत्यपाल मलिक थे वहां के। क्षेत्रफल के आधार पर देश का सबसे छोटा राज्य गोवा है। गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? 9 दिसंबर को। कब मनाते हैं? 9 दिसंबर को। अब यहाँ से आपको देखिए तीन डेट याद रखनी है। यहाँ पर 9 दिसंबर को, यहाँ पर चार ही जिले हैं, है ना, चार जिले हैं। ये है आपका नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा, ठीक है, पोंडा, यहाँ के जिले हैं। देखिए उन्नीस गोवा मुक्ति दिवस 29 दिसंबर, गोवा क्रांति, गोवा क्रांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ये 18 जून को, याद रखिएगा, गोवा क्रांति बोल रही हूँ। ओके, और गोवा स्थापना दिवस तो ये मनाया जाता है 30 मई को। ओके, क्लियर है? एक बार फिर से देख लीजिए, गोवा मुक्ति दिवस 19 दिसंबर, गोवा क्रांति 18 जून और गोवा का स्थापना दिवस तो ये है 30 मई को। क्लियर है? चलिए देख लेते हैं हम आगे। यहाँ से एक और चीज याद रखिएगा, जो कौन थे यहाँ के पहले, प्रमोद सावंत से पहले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर, ठीक है। उनके जीवन पर आधारित या उनकी एक बायोग्राफी है जिसे आपको याद रखना है, उसका नाम है an extraordinary person life of a biography Manohar Parrikar, ठीक है। एक बार फिर से सुन लीजिए, an extraordinary life of Manohar Parrikar biography किस किस ने लिखी है? सदगुरु पाटिल और माया भूषण, सदगुरु पाटिल और माया भूषण ने। और जल टैक्सी चलाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो ये गोवा है। कौन सी टैक्सी? सौर ऊर्जा से चलने वाली जल टैक्सी। ओके, डेबोलिन एयरपोर्ट आपको कहाँ मिलेगा? तो ये गोवा में ही मिलेगा। कौन सा एयरपोर्ट है? डेबोलिन एयरपोर्ट, गोवा। ओके, यहाँ के प्रमुख जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वो कौन सी है? Cotigao wildlife sanctuary, Cotigao wildlife sanctuary. और भगवान महावीर नेशनल पार्क आपको यहाँ पर मिलेगा, भगवान महावीर नेशनल पार्क। और सलीम अली बर्ड सेंचुरी ये एग्जाम में आ चुकी है, इसलिए याद रखिएगा। सलीम अली बर्ड सेंचुरी कहाँ पर है? तो ये गोवा राज्य में ही है। तो ये सारे पॉइंट आप गोवा से याद रखेंगे। क्लियर है? बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में कौन I C R I E R के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो ये बन गए हैं प्रमोद भासीन। कौन बन गए? प्रमोद भासीन बन गए हैं। क्या है इसका फुल फॉर्म? इसका फुल फॉर्म है Indian Council for Research on International Economic Relation. Okay, तो इसके अध्यक्ष कौन बन गए हैं? प्रमोद भासीन इसके अध्यक्ष बन गए। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने लिया है ईसर जज आलूवालिया का स्थान। ईसर जज आलूवालिया का स्थान लिया है। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा न्यू दिल्ली में। और इसके एमडी और सीईओ कौन है? आईसीआईआरआई के एमडी सीईओ हैं रजत कथूरिया। रजत कथूरिया, ठीक है, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे एमडी सीईओ को। नेक्स्ट देख लेते हैं, इतना आसान है नामक एक विक्रेता अभियान निम्न में से किस ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ने प्रारंभ किया है? इतना आसान है प्रारंभ किया गया है अमेजॉन के द्वारा। ओके, किसने प्रारंभ किया है? अमेजॉन ने। ये उन विक्रेताओं के लिए प्रारंभ किया है जो अमेजॉन से डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े नहीं हैं, ठीक है, उनके लिए, उन्हें जोड़ने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ये प्रारंभ किया गया है इतना आसान है अभियान। तो आप इसे याद रखेंगे अमेजॉन। ओके, चलिए ये है इसकी लोकेशन, इतना आसान है अभियान, ठीक है, आपको जोड़ने के लिए। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में आरबीआई ने चेक से होने वाली धोखाधड़ी को रोकने के लिए किस नाम से एक सुविधा प्रारंभ की है? चेक से होने वाली जो धोखाधड़ी थी, ठीक है, डेट वगैरह में चेंज कर देना, जो सम नंबर होते हैं उसको डिलीट करके कुछ और लिख देना, तो ये सारी धोखाधड़ी से रोकने के लिए कौन सा ऐप प्रारंभ किया है? तो ये प्रारंभ किया गया है पॉजिटिव ऐप। अब देखिए इसे समझ लीजिए, इसमें क्या होगा, पचास हजार से जो अधिक के चेक होंगे, पचास हजार या उससे अधिक के जो चेक होंगे, आप उसे बैंक में लेकर जाएंगे, बैंक में जो असिस्टेंट मिलेगा आपको वो उसे पे पॉजिटिव ऐप से क्या करेगा, स्कैन करके देखेगा, मतलब इंफॉर्मेशन को स्कैन करेंगे सेम इंफॉर्मेशन है या नहीं, और उसके बाद ही आपका चेक क्या होगा, क्लियर हुआ करेगा। ओके, तो ये याद रखिएगा किसने शुरू की है पॉजिटिव पे स्कीम, तो आरबीआई के द्वारा शुरू की गई है। अब बात आई है आरबीआई की, तो आरबीआई को हम देख लेते हैं, ये है पॉजिटिव पे सुविधा। ओके, तो आप याद रखिएगा इसे। चलिए, आरबीआई की स्थापना कब हुई? एक अप्रैल 1935 को। मुख्यालय कहाँ मिलेगा? मुंबई में मिलेगा। वर्तमान में गवर्नर कौन है? शक्तिदास, शक्तिकांत दास है, पच्चीसवें क्रम के हैं, ठीक है। पहले ब्रिटिश गवर्नर कौन थे? ऑसबॉर्न स्मिथ थे। पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो सी डी देशमुख थे। और जो शक्तिकांत दास हैं, इन्हें वर्ष 2020 में द बैंकर मैगजीन के द्वारा सेंट्रल बैंक ऑफ 2020 का अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ओके, किसे? शक्तिकांत दास को।
अभी हमने लास्ट वीक ही पढ़ा था कि कोविड नाइन्टीन में तनावग्रस्त संपत्तियों की समीक्षा के लिए किसकी किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया है? के वी कामत की अध्यक्षता में। तो ये भी मत भूलिएगा आप लोग, ओके, ये इसे क्लियर रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ, यहाँ पर जो SSC या railway वाले एग्जाम है उनमें ये क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि आरबीआई के लोगों में जो पेड़ दिखाया गया है वो काय का पेड़ है। तो ये काय का है? ताड़ का पेड़, या इसे प्लाम ट्री भी बोलते हैं, ठीक है, ताड़ का पेड़। और ये क्या है? बंगाल रॉयल टाइगर है। क्या है? बंगाल रॉयल टाइगर। तो ये याद रखिएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा कर्म साथी प्रकल्प योजना प्रारंभ की गई है? तो ये प्रारंभ की गई है पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा। पश्चिम बंगाल सरकार ने एक लाख युवाओं को रोजगार प्रदान करने के साथ ऐसा रोजगार प्रदान करना जिससे वो आत्मनिर्भर हो सके, उस रोजगार में उस आत्मनिर्भरता प्राप्त करने में इस कर्म साथी प्रकल्प योजना के तहत उन्हें सॉफ्ट लोन और सब्सिडीज प्रदान की जाएगी। सॉफ्ट लोन और सब्सिडीज के माध्यम से युवाओं को आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। कहाँ शुरू की गई है? पश्चिम बंगाल में। भूलिएगा मत, बढ़ते हैं आगे। ये है how to apply Karma Sathi Prakalp scheme. Okay, देख लेते हैं हम पश्चिम बंगाल को। तो पश्चिम बंगाल की लोकेशन ये रही यहाँ पर, ठीक है। कौन कौन से हैं इसके पड़ोसी राज्य तो देख लीजिए फटाफट। ये है झारखंड, ये है आपका बिहार, बिहार के बाद ये सिक्किम, सिक्किम के बाद इसकी नेपाल से सीमा लगती है, भूटान से लगती है, असम से लगती है और ये मेघालय से भी लगती है, ठीक है, याद रखिएगा। और ये बांग्लादेश को तीन दो ओर से घेरे हुए हैं। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है? जगदीश धनखड़ है। कौन है गवर्नर? पश्चिम बंगाल के जगदीश धनखड़। सीएम है ममता बनर्जी। राजधानी ने कोलकाता। क्या है राजधानी? कोलकाता। कोलकाता किस नदी के किनारे है? ये बहुत आ चुका है क्वेश्चन स्टैटिक्स जीके का। हुगली नदी के किनारे। और हुगली नदी से आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि हुगली नदी के नीचे देश की पहली अंडर वाटर ट्रेन चलेगी। ओके, कहाँ पर? हुगली नदी के नीचे कोलकाता में। सॉल्ट लेक स्टेडियम कहाँ है? कोलकाता में है। देश का सबसे पुराना और बड़ा म्यूजियम कहाँ है? तो ये भी कोलकाता में है। देश की सबसे बड़ी लाइब्रेरी आपको कोलकाता में मिलेगी। और सुंदरवन, जिन्हें मैनग्रोव फॉरेस्ट बोला जाता है, ये सर्वाधिक क्षेत्रफल कहाँ पाया जाता है इसका? पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल के साथ अब खंबात की खाड़ी, गुजरात वाला क्षेत्र ना भूलें, और ये कुछ महाराष्ट्र के एरिया में भी प्राप्त होते हैं। क्या? मैनग्रोव फॉरेस्ट। ओके, देखिए आपको यहाँ पर पश्चिम बंगाल में यूको बैंक का हेडक्वार्टर, यूको बैंक का हेडक्वार्टर, जियोलॉजिकल सर्वे का हेडक्वार्टर और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का हेडक्वार्टर मिलेगा। ठीक है, तीनों का हेडक्वार्टर याद रखिएगा, UCO bank, geological survey of India और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का हेडक्वार्टर। लोकसभा सीटें मिलेंगी आपको यहाँ पर 42, राज्यसभा सीटें मिलेंगी 16 और विधानसभा की सीटें हैं 295। कितनी है विधानसभा सीटें? दो सौ पंचानवे हैं। और जो नीति आयोग द्वारा आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें 2019-20 के आंकड़ों के अनुसार सब्जियों के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन है? पश्चिम बंगाल है। फलों के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन है? तो ये है आंध्र प्रदेश। कौन है? आंध्र प्रदेश है। तो ये भी आप याद रखेंगे। और अभी हाल ही में दो मंथ पुरानी न्यूज ये है कि कलकत्ता बंदरगाह का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह कर दिया। कर्म भूमि पोर्टल किस सरकार ने लॉन्च किया था? तो ये कलकत्ता या वेस्ट बंगाल की सरकार ने ही लॉन्च किया था। ओके, जब केंद्र सरकार ने 59 चाइनीज ऐप पर बैन लगाया था तो उसमें था एक कैम स्कैन। ठीक है, कैम स्कैन जो रहता है उस पर रोक लगा दी गई थी। तो पश्चिम बंगाल ने कैम स्कैन्स के ही मतलब जगह पर कौन सा ऐप डेवलप किया था? ये किया था सेल्फ स्कैन। कौन सा किया था? सेल्फ स्कैन ऐप डेवलप किया था। तो ये भी आप याद रखेंगे। यहाँ पर आपको नेशनल पार्क मिलेंगे, बुक्सा, पहले बुक्सा टाइगर रिजर्व मिलेगा आपको, सुंदरवन टाइगर रिजर्व मिलेगा, दोनों ही टाइगर रिजर्व इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जल्दापारा नेशनल पार्क आपको पश्चिम बंगाल में ही प्राप्त होगा। ओके, तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप पश्चिम बंगाल से याद रखेंगे। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के अनुसार दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में मुकेश अंबानी का कौन सा स्थान है? सूचियां हर 15 से 18 दिन में चेंज होती हैं, जो लिस्ट जारी की जाती है, इसलिए करंट में हर दिन अपडेट रहना आपके लिए ज़रूरी है। ओके, ऐसा नहीं है आपने आज पढ़ लिया फिर 15 दिन बाद पढ़ेंगे तो आपके लिए जो 15 दिन बाद है पता नहीं वो जो करंट है वो चेंज हो जाए, क्योंकि लिस्ट नई नई आती रहती है। ओके, इसलिए पर डे करंट को अपडेट रखिए अपने। ब्लूमबर्ग जो इंडेक्स है इसमें मुकेश अंबानी का स्थान है चौथा। कौन से स्थान पर है मुकेश अंबानी? चौथे स्थान पर है, तो ये आप याद रखेंगे ब्लूमबर्ग इंडेक्स में। पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर है अमेजॉन के संस्थापक जेफ बेजोस। कौन है? जेफ बेजोस। ठीक है, दूसरे स्थान पर है आपके माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर बिल गेट्स, माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर बिल गेट्स। और तीसरे स्थान पर है फेसबुक के संस्थापक Mark Zuckerberg, Mark Zuckerberg. Okay, तो ये इंडेक्स आप अच्छे से याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में फोर्ब्स द्वारा जारी सूची में 2020 के सबसे महंगे अभिनेताओं की सूची में किस अभिनेता को स्थान मिला है? भारतीय जो अभिनेता हैं, तो इसमें भारतीय अभिनेता अक्षय कुमार को स्थान मिला है। ये इस रैंकिंग में टॉप टेन में, टॉप टेन में कौन से स्थान पर है? छठे स्थान पर। कितनी है इनकी इनकम? तीन सौ बासठ करोड़ रुपए की इनकम के साथ। 2019 में इनकी इनकम कितनी हुई थी? तीन सौ बासठ करोड़ की इनकम के साथ ये फोर्ब्स की सूची में छठे स्थान पर हैं। तो इसमें पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर है डेवन जॉनसन। कौन है? डेवन जॉनसन पहले स्थान पर हैं और ये रियान रेनॉल्ड्स दूसरे स्थान पर है और छठे स्थान पर है भारतीय अभिनेता या खिलाड़ी अक्षय कुमार। तो ये आप याद रखेंगे। ओके, चलिए अरुणोदय स्कीम निम्न में से किस राज्य द्वारा प्रारंभ करने की घोषणा की गई? ये घोषणा की गई है असम सरकार के द्वारा। किसने की है? असम सरकार ने। इसमें क्या होगा? अरुणोदय स्कीम में राज्य के 17 लाख परिवारों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी और इस वित्तीय सहायता के तहत आवश्यक खाद्य वस्तुएं, जो खाने की वस्तुएं हैं, आवश्यक खाद्य वस्तुओं के लिए पर मंथ कितने रुपए देगी सरकार? एक परिवार को 830 रुपए एक परिवार के सदस्यों को देगी, ठीक है, खाने पीने की चीजों के लिए। तो ये आप याद रखेंगे कहाँ की योजना है? अरुणोदय स्कीम असम राज्य की योजना है। तो ये रहा मैप में असम। मैंने आपको पहले भी बताया असम ऐसा राज्य है जो सिक्किम को छोड़कर सभी सेवन सिस्टर्स जो पूर्वी राज्य उनसे सीमा बनाता है। तो आप याद रखिएगा असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर है। राज्यपाल जगदीश मुखी, सर्बानंद सोनोवाल, ये इन्हें सर्बानंद सोनोवाल को वर्ष 2020 में श्यामा प्रसाद मुखर्जी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो इन्हें आप याद रखेंगे। लोकसभा की सीटें असम में 14, राज्यसभा 7 और विधानसभा की हैं 126। असम की पहली ट्रांसजेंडर न्यायाधीश कौन है? स्वाति विधान है। कौन है? स्वाति विधान है। देश का पहला पुराना तेल उत्पादक राज्य कौन सा? असम है। असम के डिगबोई में पेट्रोलियम उत्पादन होता था सबसे पहले। ओके, असम की स्पोर्ट्स एम्बेसडर कौन है? हिमा दास है। और असम की पर्यटन एम्बेसडर कौन है? तो प्रियंका चोपड़ा है। हिमा दास एक धाविका है और इन्हें डिंग एक्सप्रेस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डिंग एक्सप्रेस भी कहा जाता है। ओके, तो ये सारे फैक्ट आप असम राज्य से याद रखेंगे। ओके, यहाँ के जो सीजे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ दिसपुर, ये कौन है? अजय लांबा बने हैं। कौन बने हैं? अजय लांबा बने हैं। असम के ही कामाख्या मंदिर है, जो कामाख्या देवी मंदिर, इस पे कौन सा मेला आयोजित होता था? अंबुबाची मेला। 2020 में से कोविड 19 की वजह से रद्द कर दिया। कौन सा मेला? अंबुबाची मेला। और बिहू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो ये असम राज्य से संबंधित है। धन्वंतरी योजना किसने लागू की थी अभी? इसने, असम राज्य ने ही लागू की थी। और भ्रमण साथी योजना भी असम राज्य के द्वारा लागू की गई थी। पत्रकारों को 50 लाख रुपए तक का बीमा कवर प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन? असम राज्य। ठीक है, कोविड नाइन्टीन के समय जो पत्रकारिता कर रहे हैं और अगर उनकी मृत्यु होती है इस समय पे, तो उन्हें 50 लाख का बीमा कवर देगी असम सरकार। देखिए अब यहाँ से कौन कौन से इन्फो अभी अपडेटेड रहा था। जो देहिंग अभ्यारण्य है, देहिंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसे अब अपग्रेड किया जाएगा किसमें? नेशनल पार्क में। ये मैंने कवर भी किया है, अगर आपने सीरीज देखी होगी इवनिंग वाली तो। और यहाँ पर जो पोवा फॉरेस्ट रिजर्व है, ठीक है, इसको लेकर बहुत ज्यादा विरोध प्रदर्शन हुए थे। तो इस पोवा फॉरेस्ट रिजर्व में कोयला उत्खनन होता था, उसको लेकर लोगों ने वहां विरोध किया था। तो अब इस पोवा रिजर्व फॉरेस्ट को क्या बनाया जाएगा? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया जाएगा। दोनों इंपॉर्टेंट है। जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देहिंग थी उसे नेशनल पार्क बनाया जाएगा और पोवा रिजर्व फॉरेस्ट था तो इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया जाएगा। ओके, यहाँ से फेमस कौन कौन से नेशनल पार्क है? सबसे फेमस है काजीरंगा नेशनल पार्क। क्यों?
यहाँ पर एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है काजीरंगा नेशनल पार्क में और अभी हाल ही में यहाँ पर देश में पहली बार गोल्डन बाघ भी देखा गया था। गोल्डन टाइगर कहाँ पर? काजीरंगा नेशनल पार्क में। यहाँ के और कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? नामेरी नेशनल पार्क है, ठीक है, डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, ओरंग नेशनल पार्क है। तो ये सारे नेशनल पार्क भी आप यहाँ से याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आदिवासी स्वतंत्रता सेनानियों के देश के सबसे बड़े संग्रहालय का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? जो आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी है उनकी याद में किया जा रहा है गुजरात राज्य में। कहाँ हो रहा है? गुजरात राज्य में। गुजरात राज्य में नौ संग्रहालयों का निर्माण किया जाएगा। कब तक? 2022 तक। ये किसने घोषणा की थी? 2022 तक नौ संग्रहालय बनेंगे। ये घोषणा 2016 में की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। ओके, उसी घोषणा को रूप देते हुए ये आदिवासी संग्रहालय बन रहा है गुजरात में। कौन है आदिवासी जनजातीय मंत्री केंद्र में? अर्जुन मुंडा है। और इनका लोकसभा क्षेत्र क्या है? झारखंड का खूंटी। ओके, अर्जुन मुंडा, तो आप इन्हें याद रखेंगे। ठीक है, बात कर लेते हैं हम गुजरात की। ये है आदिवासी संग्रहालय की इमेज जो अभी बन रहा है, 2022 में बनकर पूर्णतः तैयार हो जाएगा। गुजरात को देख लेते हैं। ये रही गुजरात की लोकेशन। सबसे पश्चिमी राज्य है गुजरात हमारा। इसकी सीमा लगती है राजस्थान से, मध्य प्रदेश से और महाराष्ट्र से। गुजरात के ही जूनागढ़ को अभी पाकिस्तान ने अपने क्षेत्र में दर्शाया है और इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है। अगर आपने नहीं देखी है तो वीडियो जरूर देखिए, आपको उसकी हिस्ट्री पता चलेगी और प्लस आपको मुद्दा क्या है ये भी जानकारी होगी। ओके, अगर आप अच्छे से पढ़ाई करने के लिए इंटरेस्टेड हैं और अगर आपको ऊपर ऊपर से पढ़ना अच्छा लगता है तो फिर आप मत देखिएगा उसे। ओके, चलिए गुजरात की बात कर लेते हैं। तो गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर है। राज्यपाल कौन है? आचार्य देवव्रत है। मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपानी है। मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपानी। सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? गुजरात ही है। काकरापारा परमाणु पावर स्टेशन ये अभी चर्चा में रहा था क्योंकि इसकी तीसरी जो यूनिट है उसका निर्माण स्वदेश में ही किया गया है, देश में बनी और बहुत अच्छे से कार्य कर रही है, तो इसे भी याद रखिए। गुजरात में उकाई बांध परियोजना तापी नदी पर गुजरात में है और पहली railway यूनिवर्सिटी देश की कहाँ बनी है? तो बड़ोदरा के गुजरात में बनी है। ये सारे फैक्ट आप गुजरात से याद रखेंगे। ओके, चलिए अपन गुजरात के बारे में एक और कुछ इन्फॉर्मेशन और डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ के हाल ही में डीजीपी कौन बने हैं? आशीष भाटिया बने हैं। शहद परीक्षण प्रयोगशाला, देश की पहली शहद परीक्षण प्रयोगशाला कहाँ बनी है? गुजरात के आनंद में बनी है। कहाँ बनी है? गुजरात के आनंद जिले में बनी है। गुजरात पहला राज्य जिसने अपने पुलिस मैनों को क्या दिए? टेजर गन दिए, टेजर गन, ठीक है, जिससे इलेक्ट्रिक शॉक लगते हैं, ये गुजरात ने दिया है। एट वन क्लिक योजना किसने प्रारंभ की थी? गुजरात राज्य ने प्रारंभ की थी। Solar sorry solar rooftop installation जो था इंडेक्स, उसमें टॉप पर कौन सा राज्य रहा था? तो ये भी गुजरात रहा था। तो ये सारे फैक्ट आप गुजरात से याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में देश के निजी क्षेत्र की कंपनी के द्वारा रॉकेट इंजन का विकास और परीक्षण करने वाली पहली कंपनी कौन बन गई है?
तो ये बन गई है sky route company, sky route aerospace company. ये देश की पहली निजी क्षेत्र की कंपनी है जिसने रॉकेट इंजन का विकास किया और परीक्षण भी किया है। ठीक है, ये थ्री डी प्रिंटेड जो रॉकेट इंजन है इसका नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है नोबेल प्राइज विजेता सर सी वी रमन के नाम पर। क्या रखा गया है? रमन रॉकेट रखा गया है। तो ये भी आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। देखिए जो ये रॉकेट है इसकी जो अपर स्टेज होती है, ठीक है, पहली स्टेज होती है, तीन स्टेजेस वाला रॉकेट होता है, ठीक है जनरली। तो इसकी अपर स्टेज या ऊपरी चरण है उसका निर्माण किसने कर लिया है? तो स्काई रूट एरोस्पेस ने कर लिया है। ये हैदराबाद की कंपनी है, याद रखिएगा, निजी कंपनी कहाँ की है? हैदराबाद की है। ओके, चलिए, तो इसके जो संस्थापक हैं ये दोनों ही इसरो के पहले साइंटिस्ट रह चुके हैं। कौन-कौन? पवन चंदाना और नागा भरत दाका, ठीक है, डाका, ये दोनों ही इसरो के पूर्व में साइंटिस्ट रह चुके हैं। तो ये भी आप याद रखेंगे। ये जो रॉकेट है इसकी खासियत है कि इसका वजन कम है, ओके, और एक खास एक खास विशेषता इसकी ये है कि ये एक ही मिशन में कई उपग्रहों को कई कक्षाओं में स्थापित करने में सक्षम है। मतलब एक कई सैटेलाइट्स को ये कई अलग-अलग ऑर्बिट में एक साथ एक ही मिशन में स्थापित कर सकता है। तो ये बहुत ही अलग उपलब्धि है इसकी, और ये बहुत अच्छी है कि भारत एरोस्पेस क्षेत्र में कम निजी क्षेत्र की भागीदारी भी बढ़ा रहा है। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में संसद के लोकसभा के अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए निम्न में से कौन सी विदेशी भाषा शुरू की गई है? तो ये इनके लिए पाठ्यक्रम शुरू किया गया फ्रेंच भाषा को सीखने का। कौन सीखेंगे? संसद के जो लोकसभा के कर्मचारी हैं और अधिकारी हैं उनको सिखाई जाएगी कौन सी भाषा? ये सिखाई जाएगी फ्रेंच भाषा का पाठ्यक्रम। किसने प्रारंभ किया ये पाठ्यक्रम? लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने किया है। और इनका लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? राजस्थान का कोटा है। किसका? ओम बिरला जी का। ओके, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। देखिए जो ये है PRIDE, parliamentary research and training institute democracies, ये शुरू करता है लैंग्वेज का अध्ययन। इसके अंतर्गत और भी लैंग्वेज है जिन्हें समय समय पर अधिकारी और कर्मचारियों के लिए प्रारंभ किया जाएगा। ओके, आज का क्वेश्चन देखते हैं, टुडेज क्वेश्चन। इसका आंसर आप लोगों को देना है कमेंट सेक्शन में, अदरवाइज फिर मैं इसको कमेंट सेक्शन में आंसर दूंगी। निम्न में से किस राज्य ने मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना को प्रारंभ किया? ये रहे आपके ऑप्शन, आप सभी को आंसर करना है। Okay friends, thanks for watching, have a great day and take care.